नमस्कार, मैं हूं सुनील बॉबी और आप इस समय देख रहे हैं अपना खास कार्यक्रम बिहार समाचार, जहां बातें करते हैं बिहार की, खबरें होती है बिहार की। बिहार के खबरों के साथ साथ देश दुनिया में क्या कुछ चल रहा है, तमाम खबरों से आपको कराते हैं अपडेट। बिहार में शिक्षा रोजगार का क्या है हाल और कृषि की क्या है दशा और छात्रों के लिए क्या है योजनाएं, वहीं गांव की सरकार को लेकर क्या चल रही है सरकार के दिमाग में बातें, योजनाएं क्या चल रही है धरातल पर, कैसे होगा गांव का विकास, तमाम खबरों से आपको कराते हैं हम रूबरू। तो आज की पहली और बड़ी खबर हम लेते हैं गांव की सरकार से कि आपको बता दें कि बिहार के वार्ड सदस्य पंचायती राज मंत्री मुरारी प्रसाद के मुरारी प्रसाद गौतम के एक बयान को लेकर भड़क गए, काफी गुस्से में हैं, आंदोलन कर रहे हैं, उनका पुतला जला रहे हैं। बिहार सरकार से मांग कर रहे हैं उनके इस्तीफे का, बर्खास्त करने का। वहीं इस पर भाजपा भी पीछे नहीं है, भाजपा भी आवाज बुलंद कर दी है। आपको बता दें कि बिहार के पंचायती राज मंत्री मुरारी प्रसाद गौतम ने वार्ड सदस्यों को लेकर मीडिया में एक बयान दिया है। कहा है उनके शिक्षा पर संदेह जताया है, शिक्षा पर उनकी उनकी शिक्षा पर उंगली उठाई है। कहा है कि वार्ड सदस्य क्या हैं, उनका आंदोलन करना शायद ठीक नहीं है। यानी कहा है कि वार्ड सदस्य जो अपनी मांगों को लेकर आंदोलन कर रहे हैं, उनका आंदोलन करना उचित नहीं है। उन्होंने यह भी आरोप लगाया है कि जो पूर्व के वार्ड सदस्य हैं उनका कार्य प्रदर्शन बेहतर नहीं रहा है, इसको लेकर बिहार सरकार जो है उनको योजनाओं में कटौती की है। उनके शिक्षा पर भी संदेह जताया है, उनके ज्ञान पर संदेह जताया है। इसको लेकर बिहार के वार्ड सदस्य बयान वापस लेने की मांग करते हुए बिहार सरकार से उन पर कार्रवाई करने की मांग की है। वहीं बिहार भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष ने भी उनके बर्खास्तगी की मांग, इस्तीफे की मांग बिहार के मुखिया नीतीश कुमार से की है। अब इन आंदोलनों के बीच क्या कुछ सामने आता है आपको हम बताएंगे। दूसरी ओर अब बिहार के शिक्षकों पर भी आम लोगों की दृष्टि आ गई है, यानी कि आरोप उस समय शिक्षकों पर लगाया गया जब बिहार के मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री जनता दरबार में कार्य कर रहे थे और वहां पर आकर एक व्यक्ति ने बिहार के शिक्षकों पर आरोप लगाया कि शिक्षक गायब रहते हैं और समय से पहले विद्यालयों में छुट्टी कर देते हैं। अब क्या सच्चाई है, इसको लेकर बिहार के मुख्यमंत्री ने जांच का आदेश दिया है।
विभाग को फोन करके कहा है कि इसकी देखरेख करें, क्या सच्चाई है। तो बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा, स्कूलों से गायब रहने वाले शिक्षकों पर होगी अब कड़ी कार्रवाई। जनता दरबार में मुख्यमंत्री ने शिक्षा विभाग को यह निर्देश दिया कि अगर ऐसे शिक्षक हैं तो उनको पर कार्रवाई, उन पर कार्रवाई करें। ऐसे भी बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने शिक्षा दिवस के अवसर पर कहा था कि शिक्षक अगर स्कूल में रहेंगे, पढ़ाएंगे तो वेतन बढ़ेगा, और जो शिक्षक स्कूल से गायब रहते हैं उनको बर्खास्त कर दिया जाएगा, हटा दिया जाएगा। हालांकि अब मुख्यमंत्री डायरेक्ट रूप से शिक्षा पर ध्यान आकर्षित करने लगे हैं। वहीं बिहार को एक नई सौगात केंद्रीय मंत्री, पथ निर्माण मंत्री नितिन गडकरी ने बीते दिन रोहतास को लेकर दिया है। इसमें दो हजार दो सौ की दूरी दो किलोमीटर में सिमट गया है। उन्होंने बीते दिन यह ऐलान किया और इसी पर बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने भी केंद्रीय मंत्री के समक्ष बिहार के विशेष दर्जा की मांग भी रख दी और बिहार सरकार, बिहार सरकार की तारीफ भी भरपूर की। कहा कि बिहार के देखा देख केंद्र सरकार भी नौकरियां बांटी है, नियुक्ति पत्र बांटी है। यह महागठबंधन के सरकार बनने के बाद ऐसा हुआ है। खुशी की बात उन्होंने बताया, यह खुशी की बात है कि केंद्र सरकार के द्वारा नियुक्ति बांटने की प्रक्रिया कार्य बिहार से शुरू किया गया। उन्होंने यह भी कहा कि बिहार में महागठबंधन की सरकार बनते ही हर विभाग में नियुक्ति पत्र बांटे जा रहे हैं। मैंने जो वादा किया है उस वादा को पूरा करेंगे। उन्होंने यह भी कहा कि मुझे स्वास्थ्य विभाग भी मिला है, इसलिए स्वास्थ्य विभाग में भी बम्पर बहाली होगी। इधर स्वास्थ्य योजनाओं की हकीकत जानेगी अब राज्य और केंद्र सरकारें। दोनों सरकारें स्वास्थ्य योजनाओं के क्रियान्वयन की अलग-अलग समीक्षा करेगी। आपको बता दें, 18 को स्वास्थ्य विभाग राज्य स्तरीय समीक्षा बैठक में लेगा जानकारी और 21 को भारत सरकार की 15वीं कॉमन रिव्यू मिशन की टीम आएगी बिहार। समीक्षा की सूचना से अधिकारियों में हड़कंप मचा हुआ है। वहीं अब तक 40 से 60 फीसदी काम पूरे हुए हैं। पूर्व में 3 बार जिलों में जा चुकी है विशेष टीम। और इधर हम आपको बता दें, आचार्य सोमदेव के निधन से सीएम दुखी और राज्यपाल के निधन पर राज्यपाल ने निधन पर जताया है दुख। इधर सुनील सिंह के आप्त सचिव बने अनिल और महिला क्रिकेट मैच 19 दिसंबर को होगा।
छह साल में भी नहीं मिला स्नातक की डिग्री, लगा आरोप। आपको बता दें, जनता के दरबार में मुख्यमंत्री कार्यक्रम में मगध विश्वविद्यालय के एक छात्र ने मुख्यमंत्री से शिकायत की कि स्नातक उसका सत्र, उनका सत्र 2017-20 का है, पर छह साल में भी डिग्री नहीं मिली है। विलंब से सत्र चलने के कारण वह कई प्रतियोगिता परीक्षा में बैठने से वंचित रह गए हैं। इस कारनामे को सामने आया है। हालांकि विश्वविद्यालय के इस कार्य के लिए बड़ा खेद है। और राज्य में अवैध ईट भट्ठों पर जारी रहेगी कार्रवाई। आपको बता दें कि ईट भट्ठा जो है, एक ईट भट्टे दूसरे ईट भट्टे की दूरी एक किलोमीटर तय की गई है। स्कूल, कॉलेज, अस्पताल से दूरी 300 मीटर की रखी गई है और कई सख्त नियम बनाए गए हैं। अगर उस नियम को पालन ईट भट्टे संचालक नहीं करते हैं तो उनकी लाइसेंस या कार्य करने की जो उनके क्षमता है उसको बंद कर दिया जाएगा। इधर आपको बता दें, हर खेत तक सिंचाई तीन चार वर्षों में सीएम का ऐलान बात हुई है। अब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा है कि अगले तीन चार वर्षों में सभी खेतों तक सिंचाई के लिए पानी उपलब्ध होगा। इस पर तेजी से काम चल रहा है। इधर नौवीं से बारहवीं के बच्चों के लिए बैगलेस शनिवार बैगलेस शनिवार अनिवार्य नहीं होगा। गांधी की नई तालीम की मुख्य बातें गांधी की नई तालीम में लागू कर रहा था शिक्षा विभाग। आपको बताते चले कि अब प्राथमिक और मध्य विद्यालयों में हर शनिवार को बैगलेस शनिवार होगा, यानी कि बिना कॉपी किताब लिए विद्यार्थी स्कूल आएंगे जाएंगे और उस दिन शिक्षा जो है, पढ़ाई लिखाई जो है खेल खेल के माध्यम से होगा। खेल के प्रति बच्चों की रुचि जगाई जाएगी, गतिविधियों के माध्यम से बच्चों को पढ़ाया जाएगा, फुटबॉल, क्रिकेट आदि के से उन्हें खेल से प्रेरित किया जाएगा, स्कूल आने के लिए आकर्षित कराया जाएगा। उसके लिए बिहार सरकार के शिक्षा विभाग द्वारा एक बुकलेट भी जारी किया गया है। आपको बता दें, कोहरे के कारण बारह जोड़ी ट्रेनें तीन महीने रहेगी रद्द और पंडित नेहरू को दी गई श्रद्धांजलि, बाल दिवस धूमधाम से मनाई गई। आपको बता दें, बिहार पुलिस 16 नवंबर को गांधी मैदान में आयोजित समारोह में मुख्यमंत्री के हाथों सौंपा जाएगा इन्हें नियुक्ति पत्र। बिहार को एक साथ मिलेगी तीन हजार आठ सौ बावन महिला दरोगा व सिपाही। महिलाओं को 35% आरक्षण वर्दी में आने का दिया गया है आदेश। महिलाओं में 3026 सिपाही, 742 दरोगा व चौरासी सार्जेंट। तैयारियों का जायजा लेने बड़े अधिकारी गांधी मैदान पहुंच रहे हैं। और इधर हम आपको बता दें, नीतीश कुमार बिहार के मुख्यमंत्री ने कहा है कि राज्य में बड़ी संख्या में पदों का सृजन कर बहाली होगी। आपको बता दें कि एक हजार छः नौ नियुक्त कर्मियों को सौंपे नियुक्ति पत्र जल संसाधन विभाग के, और जो रिटायर हो, हो रहे हैं उनकी जगह शीघ्र नई नियुक्ति करने की भी बातें कही। यानी विशेष दर्जा मिला तो बिहार गरीब नहीं होता। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि अगर बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिलता तो आज बिहार गरीब नहीं रहता। हालांकि नियुक्ति पत्र बांटे जाने का दौर फिलहाल वर्तमान में जारी है। और एक दुखद खबर यह है कि बिजली जो है महंगी होने जा रही है। कंपनी विनियामक आयोग से फिक्स चार्ज भी बढ़ाने का अनुरोध करेगी। बिहार में बिजली चालीस फीसदी तक महंगी करने का प्रस्ताव है। आयोग के समक्ष बिजली कंपनी आज दायर करेगी याचिका। विदेश कोयला के उपयोग के कारण महंगी होगी बिजली, यानी कि अगले वित्तीय वर्ष अप्रैल में कह सकते हैं वित्तीय वर्ष यानी एक अप्रैल 2023 से बिहार में 40 फीसदी तक बिजली महंगी हो सकती है। और जी ट्वेंटी में खाद्य एवं ऊर्जा सुरक्षा पर चर्चा करूंगा मोदी, प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है। और पंडुका पर पुल से झारखंड व बिहार की दूरी घटेगी, शिलान्यास कर दिया गया है केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी के द्वारा। और उन्होंने कहा है कि नितिन गडकरी राजनीतिक से ऊपर उठकर काम कर रहे हैं। तेजस्वी यादव ने उनके सामने उनके मंच पर प्रशंसा की, बिहार की भी प्रशंसा की। बिहार को लेकर यह बड़ा तोहफा नितिन गडकरी यानी केंद्रीय मंत्री केंद्र सरकार के द्वारा दिया गया है। इधर धर्मांतरण राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए गंभीर है, धर्म लोग परिवर्तन कर रहे हैं, डरा धमका के कर रहे हैं, इसको लेकर एक गंभीर मुद्दा कोर्ट के द्वारा बताया गया है। इधर बॉलीवुड अभिनेता सुनील शेट्टी का निधन और खुदरा और थोक महंगाई अक्टूबर में घटी। तो यह थी आज की प्रमुख खबरें। आपको कैसा लगा जरूर बताइएगा, आपकी काम की खबरें थी। वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर कीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों और ग्रुपों में जरूर शेयर कीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।